नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
कॉमनवेल्थ गेम्स में परचम लहराने वाले Jharkhand के खिलाड़ियों ने पुरस्कार लेने से किया इनकार। कॉमनवेल्थ गेम्स के लॉन बॉल में स्वर्ण और रजत पदक विजेता खिलाड़ियों ने Jharkhand सरकार से बतौर पुरस्कार राशि 10 लाख और 7 लाख रुपए लेने से इनकार कर दिया है। इन खिलाड़ियों ने सम्मान राशि के लिए मांगे जाने के बाद भी आवेदन नहीं दिया। खिलाड़ी रूपा रानी तिर्की, लवली चौबे, दिनेश कुमार, सुनील बहादुर और चंदन सिंह ने सीएम से सम्मान राशि में वृद्धि करने का आग्रह किया है। इस बारे में Jharkhand बॉलिंग एसोसिएशन के महासचिव मधुकांत पाठक ने कहा है कि देश के सभी राज्यों में कॉमनवेल्थ गेम्स में पदक विजेताओं को 25 लाख रुपए से लेकर एक करोड़ रुपए तक का इनाम दिया है, लेकिन कॉमनवेल्थ गेम्स में पदक जीतकर Jharkhand के साथ भारत का भी नाम रोशन करने वाले खिलाड़ियों को काफ़ी कम प्रोत्साहन राशि दी जा रही है। पारा शिक्षकों को जल्द मिलेगा दो माह का बकाया मानदेय। Jharkhand में समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत सहायक अध्यापकों, पारा शिक्षकों को जुलाई व अगस्त का मानदेय भुगतान हो सकेगा। गुरुवार को वित्त विभाग के अनुमोदन के बाद शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इस पर स्वीकृति दे दी। इससे पहले उन्होंने गुरुवार को ही अधिकारियों के साथ बैठक कर शैक्षणिक प्रमाण पत्रों के सत्यापन नहीं होने के कारण सहायक अध्यापकों, पारा शिक्षकों के मानदेय भुगतान लंबित होने पर नाराजगी जाहिर की थी। उन्होंने हर हाल में सहायक अध्यापकों को दुर्गा पूजा के पहले जुलाई और अगस्त के बकाया मानदेय भुगतान करने के निर्देश दिए, जिसके बाद इस दिशा में कार्रवाई की गई है। मंत्री ने कहा है कि अधिकारियों की लापरवाही के कारण पारा शिक्षकों के प्रमाण पत्रों को सत्यापन नहीं हो पाया, लेकिन बदनामी सरकार की हो रही है। झारखंड ग्रामीण बैंक को निजी हाथों में देने की तैयारी। भारत सरकार Jharkhand के इकलौते ग्रामीण बैंक को निजी हाथों में सौंपने की तैयारी कर रही है। केंद्रीय वित्त मंत्रालय के निदेशक प्रशांत गोयल ने झारखंड ग्रामीण बैंक के चेयरमैन को इस आशय का पत्र भेजा है। इसमें भारत सरकार की ओर से क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का आईपीओ लाने की जानकारी दी गई है। भारत सरकार झारखंड ग्रामीण बैंक में अपने पचास फीसदी शेयर में से चौंतीस प्रतिशत शेयर निकाल लेगी, केवल सोलह प्रतिशत शेयर ही रखेगी। वहीं चौंतीस फीसदी शेयर भारत सरकार आईपीओ के माध्यम से बेचेगी। बैंक में बाकी पैंतीस प्रतिशत शेयर भारतीय स्टेट बैंक और पंद्रह प्रतिशत शेयर Jharkhand सरकार के हैं। झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक की वर्तमान में चार सौ तैंतालीस शाखाएँ हैं, लगभग बारह सौ कर्मचारी हैं। Jharkhand में पहले दो ग्रामीण बैंक, झारखंड क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक और वनांचल ग्रामीण बैंक थे, जो बाद में दोनों बैंकों को एकीकृत कर झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक बना दिया गया है। जेएसएससी में पीजीटी टीजीटी के पदों पर अप्लाई के आज अंतिम तिथि। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग में नौकरी पाने का अच्छा मौका है। इसके लिए जेएसएससी ने टीजीटी पीजीटी के पदों पर आवेदन करने की आज अंतिम डेट है। इच्छुक एवं योग्य उम्मीदवार जो भी अब तक इन पदों के लिए अप्लाई नहीं किए हैं, वे जेएसएससी की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें, जेएसएससी इस भर्ती प्रक्रिया के लिए अट्ठाईस सौ पचपन रिक्त पदों को भरेगा।
देवघर में 12000 न्यूज़पेपर से बना मां दुर्गा का पंडाल। दुर्गा पूजा नज़दीक है, ऐसे में हर जगह बड़े बड़े पंडाल बनाए जा रहे हैं, लेकिन देवघर के एक ऐसे कलाकार हैं जो न्यूज़पेपर से भव्य एवं आकर्षक पंडाल बना रहे हैं। कहते हैं कि नटराज की धरती देवघर में कण कण में कला बसी है। देवघर के मार्कंडे जजवाडे एक ऐसे कलाकार हैं जिन्हें भारत सरकार से सीनियर फेलोशिप मूर्तिकार में अवार्ड भी मिला है। बता दें, ऐसे में हर एक जगह बांस बल्ले से बड़े बड़े पंडाल बनाए जा रहे हैं जिसमें मां भगवती की प्रतिमा विराजमान की जाएगी। मार्कंडे कुछ ऐसी चीज़ों से पंडाल बना रहे हैं जो आप रद्दी समझकर फेंक देते हैं। बता दें, मार्कंडे लगभग 12000 न्यूज़पेपर के पन्नों से देवी दुर्गा का पंडाल सजाए हैं जो बेहद ही आकर्षक और खूबसूरत दिख रहा है। गढ़वा में चेंबर का आंदोलन आज हुआ समाप्त। तीसरे दिन शुक्रवार को 11 बजे अनुमंडल पदाधिकारी आलोक कुमार के आश्वासन के बाद chamber of commerce and industries स्थानीय इकाई का आंदोलन समाप्त हुआ। आंदोलन समाप्त होने के बाद श्री बंशीधर नगर बाजार की सभी दुकानें खुल गई। एसडीओ आलोक कुमार ने चेंबर को आश्वस्त किया है कि व्यवसायी ऋतिक कुमार पर दर्ज मामले का अनुसंधान किया जाएगा। किस डीलर या किस गोदाम से सरकारी राशन बाजार में पहुंचता है, इसकी जांच कर दोषी के विरुद्ध सख्त कार्रवाई की जाएगी। व्यवसायियों का कहना है कि प्रतिदिन जो भी सामग्री खरीदते हैं उसका रिसीविंग अपने पास रखें। यदि कोई हमारे नाम पर आपको डरा धमका कर पैसे की मांग करता है तो हमें त्वरित सूचना दीजिए, उसे जेल भेजा जाएगा। झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक के कर्मचारी हड़ताल पर। झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक के कर्मचारी आज शुक्रवार को एक दिवसीय हड़ताल पर हैं। कर्मचारी बैंक के निजीकरण समेत विभिन्न मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। पलामू जिला मुख्यालय मेदिनीनगर समेत विभिन्न स्थानों पर इसका असर दिख रहा है। केंद्रीय संगठन all India regional rural bank employees association Arabia के आह्वान पर झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक अधिकारी संघ एवं झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक कर्मचारी संघ पलामू के अंतर्गत आज क्षेत्रीय कार्यालय डाल्टनगंज में एक दिवसीय हड़ताल का आयोजन किया गया है। टीपीसी दस्ते ने घर में घुसकर जेजेएमपी एरिया कमांडर को गोली मारकर की हत्या। एक बार फिर रांची में नक्सली संगठनों में भिड़ंत शुरू हो गई है। गुरुवार की रात आपसी वर्चस्व में जेजेएमपी के एरिया कमांडर विकास लोहरा उर्फ अभिजीत की घर में घुसकर गोली मारकर हत्या कर दी गई। हत्या की आशंका टीपीसी पर जताई जा रही है। घटना रात करीब 11 बजे के आसपास की है। विकास लोहरा बुढ़मू स्थित अपने घर में सोया हुआ था। इसी बीच 10 से 12 सदस्यों में दस्ता घर पर धावा बोल दिया। हत्या के बाद वहां से आराम से निकल गए। इधर जैसे ही पुलिस को हत्या की सूचना मिली, ग्रामीण एसपी नौशाद आलम के निर्देश पर पुलिस की टीम बुढ़मू पहुंचकर छानबीन शुरू कर दी है।
जन आंदोलन के कारण आज भी कई ट्रेनें रद्द। अपनी मांगों को लेकर कुर्मी समाज का प्रदर्शन चौथे दिन भी जारी है। इस कारण एक बार फिर से ट्रेनों के परिचालन पर असर पड़ा है। आज भी कई ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। ट्रेन के रद्द कर देने से यात्रियों को परेशानी हो रही है, अपने गंतव्य स्थल तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। बता दें, train Ranchi Howrah Ranchi express train, Adra Barkakhana Adra MEMU passenger, Bokaro steel city Asansol Bokaro steel city MEMU passenger, Asansol Ranchi Asansol MEMU passenger, Kharagpur express आदि शुक्रवार को रद्द रहेगी। ट्रांसजेंडर की स्थिति में सुधार के लिए आईआईटी आईएसएम की सिफारिशें श्रम मंत्रालय की लागू। ट्रांसजेंडर की स्थिति में सुधार के चल रहे उपयोग को गति देने एवं बेहतर कार्य का वातावरण प्रदान के लिए आईआईटी आईएसएम ने नया कदम उठाया है। आईआईटी के मानविकी और सामाजिक विज्ञान विभाग की प्रोफेसर रजनी सिंह ने कोलकाता में ट्रांसजेंडर पर किए अपने शोध के माध्यम से कई महत्वपूर्ण सुझाव दिए। इस कदम का उद्देश्य बड़े पैमाने पर समाज में ट्रांसजेंडर समुदाय की स्थिति में सुधार के लिए चल रहे उपयोग को गति देने और उन्हें बेहतर कार्य का वातावरण प्रदान करना है। प्रोफेसर सिंह ने अपने शोध ट्रांसजेंडर समावेशित पर रियलिटी चेक कर कई सिफारिशें दी है। उन्होंने आगे केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय की ओर से समन्वय के लिए अनुशंसित किया गया है। पंकज मिश्रा को लेवी दिए बिना वैध खनन था असंभव। ईडी ने अवैध खनन की जांच रिपोर्ट में कहा है कि पंकज मिश्रा को लेवी दिए बिना साहिबगंज जिले में वैध खनन करना भी असंभव है। वह न केवल अवैध खनन करता था बल्कि वैध व अवैध खनन करने वालों से लेवी भी वसूलता था। स्टीमर दुर्घटना पर कार्रवाई के मामले में उसने आयुक्त को भी धमकी दी थी। स्टोन चिप्स व बोल्डर ढोने वाले ट्रकों से प्रति ट्रक पंद्रह सौ रुपये और मालवाहक पानी जहाज पर स्टोन चिप्स लदे ट्रकों से प्रति ट्रक पाँच सौ रुपये की दर से लेवी वसूलता था। उसने सिर्फ एक अवैध खनन क्षेत्र से बयालीस करोड़ रुपए की कमाई की है। हालांकि आयकर रिटर्न में चार से पंद्रह लाख रुपए तक की ही आमदनी होने का उल्लेख किया गया है। सिमडेगा में दुर्गा पूजा पंडालों में तैनात रहेंगे पुलिस बल। सिमडेगा जिला में दुर्गा पूजा पंडालों में पुलिस बल को तैनात किया जाएगा। विसर्जन शोभा यात्रा पर ड्रोन से नजर रखी जाएगी। ये बातें सिमडेगा के उपायुक्त आर रोनिटा और एसपी सौरभ कुमार ने कही। दुर्गा पूजा को लेकर शुक्रवार को समाहरणालय में उपायुक्त की अध्यक्षता में जिला स्तरीय शांति समिति की बैठक हुई। इसमें जिले के तमाम पूजा पंडालों के पदाधिकारी के साथ साथ जिला एवं पुलिस प्रशासन के पदाधिकारी भी शामिल हुए हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.